ये वीडियो मेरी पिछली वीडियो विश्व की घटती आबादी का सेकंड पार्ट है, इस वीडियो को भी जरूर देखिएगा। नमस्कार, मैं हूं Gejom अरुणाचल इंडिया से। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि दुनिया की घटती आबादी का क्या कारण है, इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं और साथ ही क्या पॉसिबल सॉल्यूशन हम ला सकते हैं। तो आप सबसे गुजारिश है, जिन्होंने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वे सब्सक्राइब जरूर कर दें और सब्सक्रिप्शन के बाद बेल आइकन को दबाकर ऑल सेलेक्ट करना मत भूलेगा ताकि मेरी हर न्यू वीडियो आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। आपको याद दिला दें, मैं हर संडे सुबह आठ बजे इस तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो लेकर आता हूं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले चलिए विश्व की घटती आबादी की समस्या के कॉजेस पर फोकस करते हैं, जो कि आज का हमारा मुद्दा है। कॉजेस में कई फैक्टर्स हैं। जानकारों का मानना है कि women education बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। जाहिर सी बात है, जिसे जैसे वुमेन की एजुकेशन बढ़ेगी, महिलाओं की शिक्षा बढ़ेगी, उनका वर्क फोर्स में पार्टिसिपेशन ज्यादा होगा, यानी वे घरेलू कामों में कम उलझेंगी। और साथ ही एक एजुकेटेड महिला contraception के कंसेप्ट को बहुत ज्यादा अच्छी तरीके से समझती हैं, इसीलिए आज के दिन गर्भ निरोधन एक बहुत ही सरल साधन बन गया है। नाइनटीन हंड्रेड से पहले एक चौथाई बच्चे की एक वर्ष के होने से पहले मृत्यु हो जाया करती थी और जन्मे बच्चों में से भी सिर्फ आधा ही एडल्टहुड को अचीव कर पाते थे। तो उस वक्त अपने बच्चों की मौत के दर से लोग ज्यादा बच्चे पैदा करते थे ताकि एक दो की मृत्यु हो भी जाए तो कम से कम कुछ तो बचे रहेंगे। सच कहें तो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में जहां अभी भी हाई चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट है, वहां अभी भी लोग ज्यादा तादाद में बच्चे पैदा करते हैं। फिर पोलियो, मिजल्स जैसी बीमारियों के खिलाफ वैक्सीन आई और साथ ही माओं को प्रीनेटल और पोस्टनेटल केयर मिलने लगे और चाइल्ड मोर्टेलिटी रेट कम हो गई, बहुत कम हो गई। नाइनटीन नाइंटी में एक चौथाई के बदले और एक वर्ष से पहले के मृत्यु के बदले ग्यारह में से एक बच्चे की पांच वर्ष में मृत्यु होने लगी, यानी हालात में बहुत सुधार आई। दो हज़ार उन्नीस में यही आंकड़ा सत्ताईस में से एक बच्चे का हो गया। अब क्योंकि बच्चों की मोर्टेलिटी रेट कम होने लगी तो माओं ने कम बच्चे पैदा करने शुरू कर दिए। इसके अलावा अब बच्चे और बहुत ज्यादा महंगे हो गए हैं। पैदा होते ही पचास हजार से लेकर एक लाख तक का घूस कहा जाता है। वैसे ये बात हो रही है कि सरकार कोशिश कर रही है कि माँ पिता को बच्चे पैदा करने में कम से कम खर्चा हो, बाद में स्कूल जाना, कॉलेज, यूनिवर्सिटी का खर्चा सो अलग। दो हज़ार पंद्रह के एक एस्टिमेट के अनुसार the United States of America में एक अमेरिकन फैमिली को अपने बच्चे के सत्रह वर्ष के होने तक two lakh thirty three thousand six hundred ten dollar खर्चा करना पड़ता है, ये भी यूनिवर्सिटी के खर्चे को छोड़कर।
अब यू एस जैसे विकसित देश के नागरिक जिनकी per capita income thirty three thousand seven hundred forty U S dollar है, वे महंगा महसूस कर रहे हैं, तो हम भारत के रहने वाले जिनकी पर कैपिटा इनकम सिर्फ one thousand nine hundred forty seven U S dollar है, कितना महंगा महसूस करेंगे, सोचने वाली बात है। ये बात और है कि हमारी फर्टिलिटी रेट यूनाइटेड स्टेट्स से बहुत ज्यादा है। विश्व में फर्टिलिटी रेट के कम होने का कारण कोविड नाइनटीन को भी माना गया है। अगर आपको याद होगा तो कई लोगों ने, खास करके कॉमेडियंस ने लॉकडाउन वगैरह के चलते दुनिया में ज्यादा बच्चा होने की यूं ही मजाक में अंदाजा लगाया था, पर असल में इसका उल्टा ही हुआ। दरअसल आजकल जो भी बच्चे पैदा होते हैं वे वेल प्लान्ड होते हैं और पेंडेमिक के चलते कईयों ने अपने बच्चे की प्लानिंग ही पोस्टपोन कर दी। ब्रुकिंग्स इंस्टीट्यूट की स्टडीज के मुताबिक इकोनॉमिक इनसिक्योरिटी के चलते the United States of America में तीन लाख बच्चे नहीं जन्मे गए। इसके साथ आज के इंडिविजुअल्स अनमैरिड हैं, चाहे वो मर्द हो या औरत, जिनका पॉपुलेशन में कंट्रीब्यूट करना चाहिए था उनसे बच्चे ही नहीं है। एक एस्टिमेट के मुताबिक दुनिया भर में चालीस प्रतिशत लोग मैरिटल एज को क्रॉस कर अभी भी अनमैरिड हैं। चलिए ये तो पता चल गया कि आखिर बच्चे क्यों कम पैदा हो रहे हैं। अब चलिए देखते हैं कम बच्चों के पैदा होने से कॉन्सिक्वेंसेस क्या क्या हो सकता है। सबसे पहला असर तो हमें जनरेशन गैप के रूप में देखने को मिल सकता है। अब इसके कारण भविष्य में आबादी कम तो होगी ही, पर साथ में बूढ़ी ही भी हो जाएगी, और अगर ऐसा हुआ तो वर्किंग पॉपुलेशन कम हो जाएगी। इसका मतलब है ह्यूमन रिसोर्स कम हो जाएगी और उस लेसर और श्रंक पॉपुलेशन को सपोर्ट करने के लिए आबादी कम पड़ जाएगी। इसे ऐसा समझिए, आज आप और हम अपने बच्चों को सपोर्ट कर रहे हैं और कल को यही बच्चे हमें सपोर्ट देंगे। लेकिन अगर बच्चे ही पैदा ना करें या जरूरत से कम पैदा करें तो हमारी सपोर्टिंग पॉपुलेशन कल को कम हो जाएगी। हम जब रिटायर हो जाएंगे तो हमारे पेंशन के लिए हमारे नेक्स्ट जनरेशन ही टैक्स देगा। लेकिन अगर नेक्स्ट जनरेशन यानी टैक्स देने वालों की ही संख्या कम हो जाएगी तो हमें पेंशन कहां से मिलेगा? इसके कारण सरकार के बजट पर एक्स्ट्रा बर्डन पड़ सकता है, जो इकोनॉमिक डिस्टेबिलिटी की ओर समाज को ले जा सकता है। तो लोअर फर्टिलिटी रेट एक गंभीर समस्या हो सकती है। मतलब हो सकता है कि वर्कफोर्स की कमी को ऑटोमेशन से पूरा कर लें, पर कंज्यूमर्स कहां से लाएंगे? अब मशीनों को तो खाना नहीं खिला सकते, लेकिन अब एक समस्या जो सामने आती दिखाई दे रही है वो ये है कि कुछ ऐसे देश भी हैं जहां आबादी बढ़ रही है और उनका अपना देश रिसोर्स के कमी के चलते उसे नहीं संभाल पा रहे हैं। सब सहारन अफ्रीकन दो हज़ार एक सौ तक अपने पॉपुलेशन के तीन गुना हो जाएगा और स्टडी कहती है कि Nigeria विश्व का दूसरा सबसे आबादी वाला देश होगा जहां सात सौ इक्यानवे मिलियन लोग रह रहे होंगे। इस उदाहरण से हमें यह पता चलता है कि भले ही कुछ देशों की आबादी घट रही हो, कुछ देशों की बढ़ भी रही है। अगर हम गौर करें तो जो देश जितना विकसित है उतनी उसकी कम आबादी होती है। क्या हम इस मसले के हल को ढूंढ पाएंगे?
यूनिवर्सिटी कॉलेज लंदन के प्रोफेसर अबू बकर ने कहा है कि इस मसले का सबसे अच्छा हल माइग्रेशन होगी। शायद ये बहुत हद तक समस्या का समाधान हो सकता है। माइग्रेशन से एक दूसरे के बर्डन को हम शेयर कर सकते हैं, लेकिन सिर्फ माइग्रेशन ही सोल्यूशन नहीं है। अंडर डेवलप्ड कंट्रीज में फर्टिलिटी रेट को कम करने में भी मदद करनी होगी और इस दौरान वो देश जिनके फर्टिलिटी रेट कम है उन्हें ठीक करने का अच्छा खासा समय मिल सकता है, यानी जो जनरेशन गैप बन रहा था वो भी फिल हो सकता है और वो फोर्स की भी कमी नहीं आएगी। इस दिशा में अगर गंभीरता से अभी नहीं सोचा गया तो एक ऐसा समय आएगा जब दुनिया के एक कोने में लोग अंडर पॉपुलेशन से झुलझ रहे होंगे और दूसरी ओर आबादी इतनी बढ़ जाएगी कि रिसोर्सेस कम पड़ जाएंगी। मतलब जहां आबादी बढ़ेगी वहां रिसोर्सेस की कमी होगी और जहां आबादी घटेगी वहां लेबर और कंज्यूमर्स की कमी आ जाएगी। पर अगर माइग्रेशंस के नॉर्म्स को जरा सा हल्का किया जाए तो बर्डन आराम से शेयर की जा सकती है। इससे एक से प्रेशर घटेगा तो दूसरे की कमी पूरी होगी। मतलब एक देश की घटती आबादी दूसरे देश की जीने का आसरा बन सकता है। असल में देखा जाए तो यह समस्या इसलिए उत्पन्न हुई है क्योंकि हमने इस धरती को बांट दिया है। वजह इसके कि पृथ्वी के किसी भी कोने की समस्या को मिलकर सुलझाने के हम अपने अपने देश में कैद हैं या सिमट गए हैं। अफ्रीका में क्या हो रहा है इससे रशिया को कोई फर्क नहीं पड़ता और यूरोप में क्या हो रहा है इससे एशिया को कोई फर्क नहीं पड़ता। ये unequal population distribution की जो समस्या है ये तो आइसबर्ग का एक टिप है। ऐसे न जाने कितने मसले होंगे जिसे दुनिया को एक होकर सुलझाना होगा, पर यह बातें सिर्फ कागजों में सीमित होकर रह जाती हैं। इकोलॉजिकल चेंजेस, क्लाइमेटिक चेंजेस और न जाने क्या, पर हम सिर्फ एक दूसरे की ओर उंगली दिखाकर अपना दामन झाड़ देते हैं। कोविड नाइनटीन ने पर हमें एक तरफ से पूरे विश्व को जोड़ने का काम किया है। यह एक संदेश है कि अगर हम जुड़ जाएं तो किसी भी मसले का हल निकल कर आ सकता है। आशा करता हूं इस वीडियो से आपने काफी जानकारी हासिल की होगी, आपको काफी जानकारी मिली होगी। वीडियो को पसंद किया हो तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। जैसे कि मैंने बताया, ये वीडियो मेरी पिछली वीडियो के कंटिन्यूएशन है। मैं उस लास्ट वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं, उसे भी जरूर देख लीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद।